हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि बोर्ड एग्ज़ाम्स एकदम करीब हैं और हमें एक सिंपल कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के बारे में पता है कि ये एग्ज़ाम्स में आएँगे और उनको चेंज करना होगा जैसे भी डायरेक्शन दिया होगा आगे करने के लिए। तो लास्ट वीडियो में मैंने कॉम्प्लेक्स सेंटेंस आपको समझाया था। अभी मैं COMPOUND SENTENCE आपको जितना इजी हो सकता है उतना इजी करके इसको समझाने की कोशिश कर रही हूँ यहाँ पर। देखिए, जब COMPOUND SENTENCE बनाना होता है तो सबसे ज़रूरी है कि हमें पता हो कि वो किन वर्ड्स के से बनाया जाएगा। तो बहुत ही सिंपल वे में एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर रेडी किया है जिससे आपको आसानी से उन्हें याद करने में मदद मिलेगी। ठीक है, देखिए, जो वर्ड्स हैं वो हैं and, both and, not only but also, as well as, either or, neither nor, or, otherwise, but, yet, so, therefore, consequently, for, then. ये सारे वर्ड्स हैं जिनको आप अगर सेंटेंस में लगा देंगे, दो सेंटेंस आपके पास आएँगे और उनमें से आपको लगाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा। तो अगर आप, आपको ये वर्ड्स नहीं पता होंगे तो आप नहीं लगा पाएँगे, ठीक है, और आप COMPOUND SENTENCE नहीं बना पाएँगे। COMPOUND SENTENCE कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, बस आपको वर्ड्स पता होने चाहिए कि ये सारे वर्ड्स में से कोई एक हम लगा देंगे तो हमारा COMPOUND SENTENCE रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम समझते हैं कि हम कैसे याद करें इन सारे वर्ड्स को कि हम हमारे सामने अगर दो वर्ड्स आए, दो सेंटेंस आए तो हम उसको COMPOUND SENTENCE बना सकें। देखिए, दो सेंटेंस आएँगे, ठीक है, और हमें उन्हें जोड़ देना है। तो हम कैसे जोड़ेंगे, उसके लिए क्या वर्ड यूज़ होएगा, भीम एंड कालिया, ठीक है ना, एंड वर्ड यूज़ होएगा। COMPOUND SENTENCE में दो इंडिपेंडेंट क्लॉज होती हैं, इससे बहुत डरने की ज़रूरत नहीं है। दो इंडिपेंडेंट क्लॉज होती हैं मतलब दो सेंटेंसेस होते हैं जो आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं होते। क्या भीम कालिया पर निर्भर है, क्या कालिया भीम पर निर्भर है? नहीं है। जैसे ये दो वर्ड्स आपस में इंडिपेंडेंट हैं, अलग-अलग हैं, वैसे ही दो सेंटेंसेस भी आपस में अपने स्व-, स्वनिर्भर होंगे, वो अपनी बात खुद बता सकते हैं, ठीक है ना। तो भीम एंड कालिया, तो हमने एंड से जोड़ दिया। अगर यहाँ पे भीम, अ, एक वर्ड लिखा होता number one and number two Kaliya, तो कहते हैं इसको जोड़ो, तो कैसे जोड़ेंगे, तो भीम एंड कालिया, ठीक है ना। दूसरा देखिए, मतलब इसका हिंदी क्या हुआ, भीम और कालिया, है ना। अब दूसरा तरीका क्या है, भीम और कालिया फिर लिख करके मिला है हमको और हमें इन्हें जोड़ना है, तो हम कैसे जोड़ेंगे, बोथ भीम एंड कालिया, ठीक है ना, दोनों भीम और कालिया, ठीक है ना। हिंदी में बोलते हैं ना, दोनों चीज़ चाहिए, दोनों आम और अमरूद, दोनों आम और अमरूद तौल दो, ऐसे बोलते हैं ना। तो both Bhim and Kaliya are friend, दोनों भीम और कालिया आपस में दोस्त हैं, ठीक है ना। नॉट ओनली बट ऑल्सो, ना सिर्फ बल्कि, इसका हिंदी का क्या मतलब होता है, ना सिर्फ बल्कि, हम लोग हिंदी में बोलते हैं ना, ना सिर्फ माँ बल्कि पिता भी हमें प्रेम करते हैं, है ना? तो हम बोलते हैं ना इस तरीके से सेम तरीका है कि not only Bhim but also Kalia, आगे लगा सकते हैं आर फ्रेंड, ठीक है ना? या वेंट there, वहाँ गए, ना सिर्फ भीम बट कालिया भी वहाँ गया। तो not only but also, not only Bhim but also Kalia या बट कालिया ऑल्सो, ठीक है ना? ऑल्सो को अलग भी लिख सकते हैं बट क्योंकि याद कराना है इसलिए साथ में लिखा है, ठीक है ना? Bhim as well as Kalia, Bhim साथ साथ कालिया, है ना? बोल, ये भी बोलते हैं हम लोग हिंदी में कि भीम और उसके साथ साथ कालिया दोनों वहाँ गए, है ना? तो Bhim as well as Kalia both went there, हम बोथ वेंट there आगे बता दे रहे हैं आपको, आपको इतना ही याद करना है अभी। ईदर भीम और कालिया, या तो भीम या कालिया, या तो या ही होता है ना, या तो ये ले लो या ये ले लो, ऐसे बोलते हैं ना, या तो आम ले लो या अंगूर ले लो, है ना? तो ईदर भीम और कालिया, या तो भीम या कालिया ही वहाँ जा सकता है, ठीक है ना? ऐसे बनाना हो अगर दो चीज़ों के बीच में आपको एक चूज़ करना हो तो क्या बोलेंगे? ईदर भीम और कालिया, ईदर मैंगो और गुआवा, ईदर गुआवा और ग्रेप्स, है ना? Whatever you want you can take. चलिए, नीदर भीम नॉर कालिया, ना तो भीम ना तो कालिया, है ना? ना तो भीम ना ही कालिया। इसका मतलब क्या हुआ? ईदर और नीदर नॉर, ये सारे वर्ड्स हैं जो COMPOUND SENTENCE में यूज़ होते हैं और कुछ करना नहीं होता है, बस इन्हीं को सेट करके लिख देना है। भीम और कालिया, ठीक है ना? भीम और कालिया, कोई एक ही आएगा। भीम और कालिया, दो प्रश्नों में से कोई एक ही करना है, ऊपर वाला प्रश्न या नीचे वाला प्रश्न, ठीक। और लगा के लिखा होता है ना आपके क्वेश्चन के पेपर में, और मतलब अथवा, वही है अथवा। Bhim ate laddu otherwise Kalia would have eaten. Bhim ने लड्डू खा लिए, नहीं तो कालिया ने खाया होता। तो इसका क्या मतलब हुआ? नहीं तो कालिया ने खाया होता। Bhim runs but Kalia not. Bhim दौड़ता है लेकिन कालिया नहीं दौड़ता है। दो चीज़ें हैं जो अपोजिट चल रही हैं, ठीक है ना? एक हो रहा है एक नहीं हो रहा है, तो ये होता है बट ये नहीं होता है। हम पढ़ते हैं पर हमें समझ नहीं आता है, तो क्या लगाएंगे? But we are unable to understand, we read but we are unable to understand, है ना? इस तरीके से। Bhim ran yet Kalia did not run. Bhim ने दौड़ा लेकिन फिर भी कालिया ने नहीं दौड़ा। येट माने फिर भी कालिया ने नहीं दौड़ा। भीम को दौड़ता देखने के बावजूद कालिया नहीं दौड़ा। Bhim ran so he won the race. Bhim दौड़ा इसलिए वो जीत गया। इसलिए वाला सेंटेंस होगा कि उसका कारण और परिणाम आएगा, तो क्या लगाएंगे? Bhim ran so he won the race. जिसने पढ़ाई की वो, वो पास हो गया, है ना? Bhim ran so he won the race, so लगा दिया, परिणाम मिल गया उसका। फिर ट्वेल्व नंबर सेंटेंस क्या है? Bhim ran therefore he won the race.
भीम रैन, देयरफॉर माने इसलिए वो वन द रेस, इसलिए वो रेस जीत गया, ठीक है ना। वन माने जीतना। भीम रैन कॉन्सिक्वेंटली, परिणाम स्वरूप इसको बोलते हैं, कॉन्सिक्वेंटली परिणाम स्वरूप ही वन द रेस, इसलिए वो रेस जीत गया। फॉर, यहाँ पे फॉर जब स्टार्टिंग में लगा दिया तो क्या हो गया, इस क्योंकि, क्योंकि भीम रैन, क्योंकि भीम दौड़ा, ही वन द रेस, कॉमा लगा के आगे बढ़ गए, इसलिए ये वो रेस जीत गया। देन भी, देन भी क्या होता है, परिणाम होता है ना, पढ़ोगे तब समझ में आएगा। When you, you, when you will read you will understand, या read then you will understand, है ना, पढ़ो तब समझ में आएगा। Bhim ran then Bhim won the race, Bhim दौड़ा तब भीम ही जीता रेस, है ना। तो इन सब में से देखिए so, therefore, consequently, for, then, ये सब का मीनिंग एक ही है। आप इनमें से चाहें ना तो कोई एक लगा लें, तो आप अगर सो लगा देते ना तो कोई काट नहीं सकता, ठीक। Bhim ran so he won the race, देखिए मैं सब में लगा के दिखाती हूँ। Bhim ran so he won the race, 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 Bhim ran so Bhim won the race, है ना। तो सब में एक चीज़ भी लगा सकते हैं, लेकिन याद करना बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छा होता है अगर हम याद कर लेते हैं। सरलता के लिए केवल आपने सो लगा दिया किसी भी परिणाम वाली जगह पर, हमने खाया तो हमारा पेट भर गया, है ना। तो ऐसी, ऐसा अगर परिणाम क्या हुआ, उसका पेट भर गया, हमने दौड़ा तो इसलिए हम रेस जीत गए, ठीक है ना। फिर हमने पढ़ा तो हम एग्ज़ाम में पास हो गए, तो सब में तो सो ही लगता है। तो आपको अगर याद करने में दिक्कत आए तो आप सो भी लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, बट और येट, ठीक, क्या है इसमें देखिए, ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं कि थोड़ा सा समझ लेंगे तो आ जाएगा समझ में। Bhim runs but Kalia not, लेकिन कालिया नहीं करता, है ना, लेकिन कालिया नहीं करता। और इसमें फिर भी मतलब ये तो आपने इन्फॉर्मेशन दे दी कि भाई भीम करता है पर कालिया नहीं कर, दौड़ता, ठीक है ना, भीम दौड़ता है बट कालिया नहीं दौड़ता। अब ये क्या कह रहा है कि आप उससे इफेक्ट होते हैं इन चीज़ों से। Bhim ran yet Kalia did not ran, मतलब भीम दौड़ा फिर भी कालिया नहीं दौड़ा, है ना। तो यहाँ पे आप इफेक्ट हो रहे हैं या आप कुछ फील कर रहे हैं, तब वहाँ पे येट लगा सकते हैं, या बात और भारी है, है ना, कुछ वहाँ पे आप येट लगा सकते हैं। अच्छा, उसके बाद जब ऑप्शन आए दो में से कोई एक, तो आपने और लगाकर बढ़ा दिया, है ना। Bhim ate laddu otherwise, otherwise नहीं तो जब आता है ना वर्ड, तो वहाँ पे कालिया वुड हैव ईटन, है ना, अदरवाइज उसका परिणाम भी लिख सकते हैं कि run otherwise you will miss the train, दौड़ो नहीं तो ट्रेन मिस हो जाएगी, है ना। तो बहुत आसान सा है, इसको समझ लेंगे एक बार। कुछ कुछ वर्ड अगर मैं इसमें से आपको हटा कर कह दूं कि इतने ही याद कर लीजिए तो भी COMPOUND SENTENCE बन जाएगा।
तो वो है एंड, याद कर लीजिए, ठीक है। दूसरा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा याद करना ही पड़ता है, वो है नॉट ओनली बट ऑल्सो, याद कर लीजिए। Not only but also, either or neither nor, either or neither nor, इसको ऐसे ही याद कर, या तो या ही, ना तो ना ही, ठीक है ना। इसको ऐसे बोलते हैं, या तो या ही, ना तो ना ही, इसको याद कर लीजिए। एक दो तीन चार, ठीक। और चौथा बट, पांचवा सो, इतना याद कर लेंगे, आपका काम तो भी चल जाएगा। कौन कौन सा बोल रही हूँ? And not only but also, तीसरा ईदर और नीदर नॉर, ये वाला हो गया। फिर एक और कौन सा हो गया, बट। अगर आप इतना भी एग्जाम टाइम में याद रखेंगे कि कॉम्प्लेक्स सॉरी COMPOUND SENTENCE आएगा और हम इतने में से कुछ बना के लिख देंगे तो भी सेंटेंस पूरी उम्मीद करती हूँ कि आपके COMPOUND SENTENCE के फॉर्मेट में सेट हो जाएंगे, ठीक है। तो I hope this video is going to be very helpful for all the students who are going to appear in board examinations. So thank you so very much for watching this video. Thank you.